नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के लोगों को आज मिलेगी बड़ी खुशखबरी, cm Hemant लेने जा रहे हैं बड़ा फैसला। Jharkhand के लोगों को आज बड़ी राहत मिल सकती है। मुख्यमंत्री उनके लिए कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं। राज्य में एक सौ चौवन प्रखंड गंभीर रूप से सुखाड़ हैं, जबकि बहत्तर प्रखंड आंशिक रूप से सूखाग्रस्त घोषित किए गए हैं। यह रिपोर्ट कृषि निदेशालय की है, जिसे आपदा प्रबंधन प्रभाग को भेजा गया है। कृषि निदेशालय की यह रिपोर्ट शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में प्रस्तावित आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में रखी जाएगी, ताकि सूखाग्रस्त प्रखंडों को लेकर प्राधिकार का अंतिम निर्णय हो सके। बता दें, प्राधिकार के निर्णय से ही केंद्र को अवगत कराया जाएगा। उसके बाद सूखाग्रस्त सुखाड़ों के लिए मिलने वाले अनुदान पर विचार होगा। बता दें, गंभीर प्रखंड के रूप में घोषित सूखाग्रस्त सबसे ज़्यादा पलामू के इक्कीस प्रखंड हैं, उसके बाद गढ़वा के बीस प्रखंड घोषित हैं। छठ के दौरान चोरों का खतरा, पुलिस ने तैयार किया प्लान। राजधानी Ranchi में चोरों की घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए शहर और ग्रामीण दोनों थाना क्षेत्रों में 24 घंटे बाइक दस्ता को गश्त पर लगाया गया है। 30 और 31 अक्टूबर को छठ वाले दिन तीन शिफ्टों में मोटरसाइकिल दस्ता घूम घूम कर बंद पड़े घरों, दुकानों और प्रतिष्ठानों पर निगरानी करेंगे ताकि चोर सेंधमारी न कर सके। इसके लिए तीन शिफ्ट बांटे गए हैं। बता दें, आठ आठ घंटे के तीन शिफ्टों में टाइगर मोबाइल दस्ते को लगाया गया है। इसके लिए शहर में 24 हॉट स्पॉट चिन्हित किए गए हैं। सभी हॉट स्पॉट पर विशेष निगरानी रखी जाएगी। इस बाइक दस्ते के अलावा थाना की पेट्रोलिंग को भी निगरानी का निर्देश दिया गया है। इसकी मॉनिटरिंग का जिम्मा इलाके के डीएसपी को दिया गया है। वहीं थानेदारों को भी अलर्ट किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री से Hemant सरकार ने लगाई गुहार। हरियाणा के सूरजकुंड में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में चले दो दिवसीय चिंतन शिविर का शुक्रवार को समापन हो गया। दो दिनों तक चले इस चिंतन शिविर में अग्निशमन, नागरिक सुरक्षा और गृह रक्षक, पुलिस अत्याधुनिक आदर्श पुलिस अधिनियम, महिला सुरक्षा, शत्रु संपत्ति, राज्यों की पुलिसिंग, नागरिक पंजीकरण, भारत में विदेशी नागरिक आदि विषयों पर सभी राज्यों के गृह मंत्रियों, पुलिस प्रमुखों से केंद्रीय गृह मंत्री ने फीडबैक लिया और सुझाव मांग की। बता दें, चिंतन शिविर के दूसरे दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी वर्चुअल रूप से जुड़कर शिविर को संबोधित किए। इसके बाद Jharkhand से वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने राज्य की जरूरतों व सरकार की कार्ययोजनाओं से शिविर को अवगत कराया। वित्त मंत्री ने केंद्रीय गृह मंत्री को बताया है कि साइबर अपराध तेजी से बढ़ रहा है, इसे रोकने के लिए केंद्रीय अनुदान व सहयोग की जरूरत है, जिससे महंगे उपकरण की खरीदारी, इंफ्रास्ट्रक्चर व जन जागरूकता का कार्य किया जा सके।
आर्मी ऑर्डिनेंस में 400 पदों पर वैकेंसी। भारतीय सेना के तहत आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स के द्वारा 400 से अधिक मटेरियल असिस्टेंट पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर तय समय के अंदर 12 नवंबर 2022 तक या उससे पहले ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बता दें, इस प्रक्रिया के माध्यम से देश भर में मटेरियल असिस्टेंट के चार सौ उन्नीस रिक्त पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें सामान्य वर्ग के एक सौ इकहत्तर, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के बयालीस, अन्य पिछड़ा वर्ग के एक सौ तेरह, अनुसूचित जाति वर्ग के बासठ पद, वहीं अनुसूचित जनजाति वर्ग के इकतीस पद शामिल हैं। गौरतलब है कि इन पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को उनतीस हज़ार दो सौ से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये महीने तक का वेतन दिया जाएगा। कुर्मियों ने कहा था, हम हिंदू हैं, आदिवासी नहीं कहलाएंगे। मंत्री रामेश्वर उरांव। कुर्मी समुदाय आदिवासी का दर्जा देने की मांग कर रहा है। कई राज्यों में इसके लिए उसने आंदोलन तेज कर दिया है। Jharkhand की सरकार इस मुद्दे पर अभी तक मौन है, लेकिन हेमंत सोरेन सरकार में वित्त मंत्री और प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने विस्फोटक बयान दिया है। उनके इस बयान से Jharkhand की राजनीति में उबाल आ सकता है। बता दें, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के चेयरमैन रहे रामेश्वर उरांव ने कहा है कि उन्होंने कहीं पढ़ा है कि वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में मुजफ्फरपुर में कुर्मियों की एक बैठक हुई थी। इसमें कई राज्यों से लोग आए थे। इस बैठक में सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित हुआ था कि कुर्मी हिंदू हैं। उन्होंने यह भी कहा था कि वे जनेऊ पहनेंगे और आदिवासी नहीं कहलाएंगे। लेकिन अब कुर्मी समाज के लोग खुद को एसटी यानी अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग कर रहे हैं। डॉक्टर उरांव कहते हैं कि उनकी मांग कानूनी तौर पर उचित है या नहीं, इस पर गहन अध्ययन की जरूरत है। कस्तूरबा विद्यालय के कर्मचारियों के मानदेय वृद्धि पर Jharkhand कैबिनेट की बैठक में होगा फैसला। Jharkhand के 203 प्रखंडों में संचालित कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों के शिक्षकेतर कर्मियों का मानदेय बढ़ेगा या नहीं, यह राज्य मंत्रिपरिषद तय करेगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने 20 प्रतिशत मानदेय बढ़ाने का प्रस्ताव सरकार को भेजा है। राज्य सरकार ने इस पर कैबिनेट की स्वीकृति लेने का निर्णय लिया है। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में कार्यरत कर्मियों के मानदेय बढ़ाने से केंद्र ने इनकार कर दिया है, लेकिन कर्मियों की लगातार मांग को देखते हुए Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने राज्य बजट से 20 प्रतिशत मानदेय बढ़ाने का प्रस्ताव राज्य सरकार को भेजा है। केंद्र ने समग्र शिक्षा अभियान के तहत इन विद्यालयों में कार्यरत बारह सौ चौंतीस कर्मियों के चालू वित्तीय वर्ष में मानदेय के लिए एक हज़ार सतासी लाख रुपए की ही स्वीकृति प्रदान की है। दरोगा नियुक्ति में उम्र बढ़ाने की सीएम Hemant से मांग। कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से आगामी होने वाली दरोगा नियुक्ति की परीक्षा में उम्र सीमा को बढ़ाने और उम्र सीमा का कट ऑफ डेट पिछली नियुक्ति का वर्ष रखने को लेकर आग्रह किया है। उन्होंने मुख्यमंत्री को टैग करते हुए ट्वीट कर कहा है कि वर्षों बाद होने वाली दरोगा की नियुक्ति में उम्र सीमा को बढ़ाने और उम्र सीमा का कट ऑफ डेट पिछली नियुक्ति का वर्ष करने की कृपा करें। ज्ञात हो कि Jharkhand में 2018 के बाद फिर से Jharkhand दरोगा के नौ सौ छियालीस पदों के लिए भर्ती परीक्षा ली जाएगी।
पुलिस मुख्यालय ने गृह विभाग को इसकी अधिसूचना भेजी है। इसमें कहा गया है कि अधियाचना दरोगा की भर्ती के लिए राज्य कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी को भेजी जाए। अधिसूचना के मुताबिक पाँच सौ छियानवे पदों पर डायरेक्ट नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए रोस्टर क्लियरेंस हो चुका है। गढ़वा में धान की सिंचाई के दौरान करंट लगने से दो किसानों की मौत, मंत्री मिथिलेश पहुँचे अस्पताल। Jharkhand के गढ़वा जिले के चिनिया थाना क्षेत्र के राजबास गाँव में धान की सिंचाई करने के दौरान करंट लगने से दो किसानों की मौत हो गई। खेत में ही दोनों किसानों को तड़पता देख ग्रामीणों ने आनन फानन में उन्हें अस्पताल पहुँचाया, जहाँ डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर एवं बीजेपी नेताओं ने अस्पताल जाकर उनसे मुलाकात की और परिजनों को ढांढस बढ़ाया। बता दें, गढ़वा जिले के चिनिया थाना क्षेत्र के राजबास गांव निवासी 50 वर्षीय राम अवतार यादव एवं 45 वर्षीय राम प्रकाश साव राजबास गांव में एक ही मोटर से अपने खेत में शुक्रवार को धान का पटवन कर रहे थे। पटवन करने के लिए बिजली के तार में मोटर जोड़ा गया था। इसी दौरान एक करंट की चपेट में आ गए। आवास निर्माण में रुचि नहीं ले रहे लाभुकों का आवास रद्द। पलामू के उप विकास आयुक्त मेघा भारद्वाज ने शुक्रवार को प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत न्यून प्रगति वाली पंचायतों के पंचायत सचिवों के साथ बैठक की। समाहरणालय के ब्लॉक सी के उप विकास आयुक्त सभागार में आयोजित इस बैठक में डीडीसी ने बारी बारी से सभी पंचायतों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने आवास निर्माण में रुचि नहीं ले रहे लाभुकों का आवास रद्द करने का निर्देश दिया है। इस क्रम में पंचायत सचिवों को मृत लाभुक के आश्रितों का खाता आगामी 10 नवंबर तक अपडेट करने के निर्देश भी दिए हैं। cm Hemant क्रिसमस गैदरिंग में करेंगे शिरकत। ऑल चर्चेज एसोसिएशन की ओर से आगामी 16 दिसंबर 2022 से सिमडेगा के अल्बर्ट एका मैदान में क्रिसमस गैदरिंग का आयोजन किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शिरकत करेंगे। बता दें, सिमडेगा विधायक भूषण बाड़ा को सीएम ने स्वीकार किया है। Jharkhand में तेरह हजार पदों पर सिपाही भर्ती छठ पूजा बाद। Jharkhand में तेरह हजार पदों पर सिपाही भर्ती की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी। इसे लेकर गृह विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है। बता दें, दिसंबर माह में भर्ती के योग्य युवा पहले दौड़ लगाएँगे, फिर वे लिखित परीक्षा देंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा ली जाने वाली इस परीक्षा के लिए गृह विभाग आयोग का अधिसूचना भेजेगा। छठ पूजा के बाद अधियाचना भेजने की सूचना है। सिपाही भर्ती के लिए पहले शारीरिक परीक्षा ली जाएगी, फिर लिखित परीक्षा होगी। इसको लेकर पिछले दिनों ही कैबिनेट से अप्रूवल मिल चुका है। सरकार ने Jharkhand police भर्ती नियमावली में संशोधन किया है। इससे पहले दिसंबर 2021 को ही cm Hemant सोरेन ने कहा था कि सिपाही भर्ती के नियमों में सरकार बदलाव करेगी। सिपाही भर्ती में पहले शारीरिक परीक्षा होगी, उसके बाद लिखित परीक्षा ली जाएगी।
गुरपा स्टेशन में मालगाड़ी हादसे के 55 घंटे बाद क्लियर हुआ डाउन लाइन। कोडरमा गया रेलखंड के गुरपा स्टेशन पर गत बुधवार की सुबह कोयला लोड मालगाड़ी के दुर्घटनाग्रस्त होने के बाद ट्रेनों का परिचालन लगातार बाधित है। शुक्रवार को भी एक भी ट्रेन का परिचालन इस रूट से नहीं हो सका। हादसे के बाद लूप लाइन के अलावा अप और डाउन दोनों लाइन बाधित हो गया था। करीब 55 घंटे के राहत बचाव के कार्य के बाद रेलवे ने शुक्रवार दोपहर करीब एक बजे डाउन लाइन को क्लियर करने का दावा किया है। रेलवे हाजीपुर जोन के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने यह जानकारी दी है। सरायकेला के छह बालू घाटों की जल्द होगी नीलामी। सरायकेला जिला में बालू की किल्लत जल्द ही दूर होगी। इसके लिए जिला के श्रेणी दो के छह बालू घाटों का जल्द ही टेंडर होगा। इसके लिए विभागीय पहल शुरू हो गई है। बालू घाटों का संचालन Jharkhand state mills development corporation द्वारा किया जाएगा। बता दें, जेएसएमडीसी द्वारा जिला के कैटेगरी दो के बालू घाटों के टेंडर को लेकर प्रक्रिया पूरी तरह टेंडर निकाली जाएगी। इसके बाद बालू घाटों की नीलामी होगी। नीलामी के बाद घाटों से बालू का उठाव हो सकेगा। गिरिडीह में स्कूल से लौटकर दसवीं के छात्र ने लगाई फांसी। गिरिडीह जिले के बगोदर थाना क्षेत्र दोदलो गांव के छात्र राकेश कुमार ने घर में ही फांसी लगा ली है। घटना की सूचना पर बागोदर विधायक विनोद कुमार सिंह मृतक छात्र के घर पहुंचे और पूरी घटना की जानकारी ली। उप प्रमुख हरेंद्र सिंह ने बताया है कि परिजनों के मुताबिक मृतक राकेश स्कूल गया था, जहां असेंबली के दौरान स्कूल फीस को लेकर उसे प्रताड़ित किया गया था। उसके बाद घर आकर उसने खुदकुशी कर ली। इस घटना में परिजनों में आक्रोश है। बताया जाता है कि छात्र ने स्कूल से लौटने के कुछ घंटे बाद कमरों में बंद कर लिया और रस्सी के सहारे फांसी लगा ली। इधर परिजन जब छात्र राकेश को खोजने कमरे में गए तो कमरे के दरवाजा को तोड़कर अंदर घुसे। उन्होंने देखा कि छात्र राकेश का शव लटका हुआ है। Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन नामांकन शुरू। Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी में दाखिला शुरू हो गया है। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने शुक्रवार को नामांकन का शुभारंभ किया। अब इस यूनिवर्सिटी में कोई भी छात्र घर बैठे दाखिला ले सकता है, बेहद ही कम फीस में पढ़ाई कर सकता है। राज्यपाल ने नामांकन का शुभारंभ करते हुए कहा है कि इस यूनिवर्सिटी की स्थापना होने से ग्रामीण क्षेत्र के कामकाजी लोग भी अब उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे। राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand राजभवन में Jharkhand university dot N I C dot in J S O U के माध्यम से इस यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन दाखिला व पंजीकरण की प्रक्रिया का उद्घाटन किया। राज्यपाल ने कहा कि इस नई यूनिवर्सिटी से अधिक से अधिक छात्र उच्च शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे।
पलामू में छठ पूजा के लिए सोने चांदी के सूप की खरीदारी। यूँ तो पूरे Jharkhand में लोक आस्था का महापर्व छठ धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन पलामू की बात ही कुछ अलग है। बता दें, यह जिला बिहार के औरंगाबाद और गया से लगा हुआ है। यहाँ की भाषा, संस्कृति और पर्व त्यौहार बिहार से अलग नहीं है। बिहार की तरह यहाँ का भी मुख्य पर्व छठ है। मान्यता है कि छठी मैया से अगर सच्चे और साफ दिल से मन्नत मांगी जाए तो वो पूर्ण होती हैं। ऐसे में लोग सोने के सूप भी अर्घ देते हैं। इसको लेकर पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के मार्केट में दो ग्राम से लेकर बीस ग्राम तक के सोने के सूप उपलब्ध है। इसकी कीमत बीस हज़ार से लेकर एक लाख रुपए तक के हैं। बता दें, छठ महापर्व करने वाले खरीदारी भी कर रहे हैं। स्पेन के बुल फाइट की तरह खूंटा उखाड़कर भागे बैल, कईयों को रौंदा, एक की मौत। सरायकेला खरसावां जिला के राजनगर के पुराना प्रखंड कार्यालय के पीछे व कुरमाली भवन के सामने मैदान में बीते दिन गुरुवार की शाम को वंदना पर्व के अवसर पर आयोजित गोरू खुटाव कार्यक्रम में हादसा हो गया है। हादसे में एक बुजुर्ग की जान चली गई। यह बिल्कुल उसी तरह हो गया जिस तरह स्पेन के बुल फाइट में भागदौड़ के दौरान होती है। राजनगर में खुटाव के दौरान एक उत्तेजित बैल खूंटा सहित उखाड़कर भीड़ की ओर भागा, जिसमें कई लोगों को अपनी चपेट में ले लिया, जिसमें एक बुजुर्ग राजनगर गांव के शंभू महतो व दो अन्य किशोर इस हादसे में घायल हो गए। बूढ़ा पहाड़ और पारसनाथ से नक्सलियों का हो चुका सफाया। मंत्री हरियाणा के सूरजकुंड में आयोजित राज्यों के गृह मंत्रियों के चिंतन शिविर में मंत्री रामेश्वर उरांव ने Jharkhand का पक्ष रखा। उन्होंने कहा है कि हमारा राज्य वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित रहा है, लेकिन विकास के साथ साथ विशेष अभियान चलाने से नक्सलियों के खिलाफ अप्रत्याशित सफलता मिली है। उन्होंने कहा है कि बूढ़ा पहाड़ को नक्सलियों के कब्जे से मुक्त करा लिया गया है। पारसनाथ की पहाड़ियों से भी नक्सली प्रभाव खत्म कर दिया गया है। Jharkhand के रांची, धनबाद, जमशेदपुर में रहने वालों के लिए अच्छी खबर। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड राज्य के तीन शहर में होने वाले प्रदूषण को कम करने का प्रयास कर रहा है, जिसमें राजधानी रांची, धनबाद और जमशेदपुर शामिल है। प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के प्रयास की वजह से हवा के प्रदूषण को कम करने में सफलता भी मिली है। केंद्र सरकार की ओर से नेशनल क्लियर एयर प्रोग्राम चलाया जा रहा है। इसके लिए राज्य के तीन शहरों के लिए वित्तीय सहायता भी मिली है। रांची में तीन सफाई मशीन और चार एंटी स्मॉग गन से धूल को नियंत्रित करने के लिए सड़कों पर पानी का छिड़काव किया जाता है। वायु प्रदूषण नियंत्रण के उपयोग के पालन करने के लिए चार मोबाइल टीम बनाई गई है। वहीं रांची नगर निगम के सहयोग से सड़क के किनारे पौधे भी लगाए जा रहे हैं। धन्यवाद।